नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप रोजगार से जुड़े समाचार से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो आप हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल GOVPVT को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चले बढ़ते हैं शाम तक की सुर्खियों की ओर। आज से आम लोगों के लिए खुल गया Zoo Safari. अब सीमेंट की बोरियों और स्टील की शीट पर लिखा होगा ये जरूरी संदेश। Patna Pirates ने Haryana Steelers को हराकर अपने नाम की एक और जीत। नालंदा खुला विश्वविद्यालय में अब तक इक्कीस हजार नामांकन। Lalu Yadav के खिलाफ ED ने शुरू की जांच। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आज से आम लोगों के लिए खुल गया Zoo Safari. Bihar में पर्यटन को बढ़ावा देने के इरादे से ही Bihar सरकार एक के बाद एक काम कर रही है। इसी कड़ी में हाल ही में पर्यटकों के लिए Zoo Safari का उद्घाटन CM Nitish ने कर दिया था, जो कि आज से सभी पर्यटकों के लिए भी खोल दिया गया है। जिसके बाद ही अब पूर्वोत्तर भारत के पहले और भारत के सबसे आधुनिक रूप से तैयार Rajgir zoo safari के जंगल का रोमांच अब आम लोग भी उठा सकेंगे। उद्घाटन के चार दिन बाद आज से Rajgir zoo safari आम लोगों के लिए शुरू हो गया है। जंगल में जंगली जानवरों को नजदीक से देखने के लिए टिकट की बुकिंग भी आज से शुरू कर दी गई है। Zoo Safari के लिए भी पर्यटक घर बैठे टिकट बुक कर सकते हैं। यहाँ ऑफलाइन के साथ ऑनलाइन टिकट बुकिंग की व्यवस्था भी आपको आसानी से मिल जाएगी। Rajgir zoo safari dot in link पर क्लिक कर ऑनलाइन टिकट प्राप्त करना होगा। Zoo Safari के निदेशक हेमंत पाटिल ने इसकी जानकारी दी है। मैट्रिक परीक्षा के तीसरे दिन पकड़े गए इतने Munna Bhai. Bihar बोर्ड की तरफ से इंटर की परीक्षा के सफलतापूर्वक आयोजन के बाद अब मैट्रिक की परीक्षा का आयोजन बोर्ड करवा रही है। हालांकि Bihar बोर्ड ने यह संकल्प लिया है कि इस बार परीक्षा का कदाचार मुक्त आयोजन होगा। यही कारण है कि हर दिन परीक्षा के आयोजन के साथ ही छात्रों की जांच पड़ताल का काम भी हो रहा है। इसी कड़ी में परीक्षा के तीसरे दिन कुल मिलाकर 114 नकलची छात्रों को निष्कासित करने का काम किया गया। बोर्ड की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार सर्वाधिक छात्र वैशाली जिले में तेईस निष्कासित किए गए हैं। नालंदा, भोजपुर और सारण जिले में चौदह चौदह छात्र निष्कासित किए गए। राजधानी पटना में दो छात्र निष्कासित हुए, वहीं दूसरे के बदले परीक्षा देते प्रदेश भर में मैट्रिक परीक्षा के तीसरे दिन चार परीक्षार्थी पकड़े गए। सुपौल जिले में दो छात्र और नालंदा और नवादा जिले में एक एक छात्र दूसरे के बदले परीक्षा देते पकड़े गए। Bihar के सभी जिलों में परिवहन का चला विशेष अभियान, हुई करोड़ों की वसूली। Bihar के सभी जिलों में बीते दिन हेलमेट, सीट बेल्ट के साथ ही वाहनों के परमिट और इंश्योरेंस को लेकर विशेष जांच अभियान चलाया गया। इस दौरान कुल मिलाकर 1230 वाहनों की जांच की गई, जिसमें मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के उल्लंघन पर चार सौ तिरपन वाहनों पर जुर्माना लगाया गया। ये अभियान पटना सहित सभी जिलों में परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल के निर्देश पर जिले परिवहन पदाधिकारी एमवीआई और ईएसआई द्वारा चलाया गया।
अभियान के दौरान विभिन्न नियमों के उल्लंघन में अंठावन वाहनों को जब्त करने की कार्रवाई की गई। वहीं बिना हेलमेट, सीट बेल्ट के वाहन चलाने वाले 221 वाहन चालकों पर जुर्माना लगाया गया। बिना परमिट छियासठ और बिना इंश्योरेंस के तिहत्तर वाहनों पर जुर्माना लगाया गया। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने इसकी जानकारी दी। साथ ही बताया कि सड़क दुर्घटनाओं में कमी लाने के लिए ये कदम उठाया गया था। अब सीमेंट की बोरियों और स्टील की शीट पर लिखा होगा ये जरूरी संदेश। अगर आप भी Bihar के रहने वाले हैं और आने वाले दिनों में घर बनाने की सोच रहे हैं तो आपके लिए ये जानने लायक खबर है। आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के निर्देश पर उद्योग विभाग ने सीमेंट की बोरियों और स्टील की शीट पर एक खास संदेश लिखने का आदेश जारी किया है, जिसके तहत अब सीमेंट की बोरियों और निर्माण में प्रयुक्त होने वाली स्टील की शीट पर यह लिखकर बताया जाएगा कि किस तरह से भूकंपरोधी निर्माण इसका कराया जाए। इसको लेकर उद्योग विभाग को यह विशेष रूप से कहा गया है कि औद्योगिक क्षेत्रों में निर्माण कार्य में लगने वाली सामग्रियों जैसे सीमेंट की बोरी, छड़ और steel sheet आदि पर भूकंप रोधी निर्माण के बारे में जानकारी दी जाए। अधिकारियों और कर्मियों को आपदा जोखिम न्यूनीकरण एवं प्रबंधन विषय पर सेंसिटाइज किए जाने की व्यवस्था भी की जाए। Patna Pirates ने Haryana Steelers को हराकर अपने नाम की एक और जीत। Patna Pirates हर मैच के साथ अपने नाम एक नई जीत की गाथा को लिख रही है। इसी कड़ी में अब Patna Pirates ने अपने नाम एक और जीत दर्ज कर ली है। बीते दिन ही Haryana Steelers के साथ खेले गए मुकाबले में टीम ने Haryana Steelers को हरा दिया। इसके साथ ही पॉइंट टेबल की बात करें तो अब तक 22 मैच खेले गए हैं, जिसमें से 16 में जीत हासिल हुई और पांच हार के साथ वो टॉप पर है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि प्रो कबड्डी लीग के आठवें सीजन में बीते दिन तीन मुकाबले खेले गए। तीन के तीसरे मैच में Patna Pirates की टीम Haryana Steelers से भिड़ी थी, जिसमें Patna Pirates ने जीत दर्ज की। पहला मैच पिंक पैंथर्स और पुनेरी पलटन के बीच हुआ, तो वहीं दूसरा मुकाबला गुजरात जॉइंट्स और यू मुंबा के बीच खेला गया। इस दिन Bhagalpur जाएंगे CM Nitish. Bihar के मुखिया CM Nitish जल्द ही Bhagalpur जिले में पहुंचने वाले हैं। सरकार की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार 22 फरवरी को Bhagalpur जाने वाले हैं, जहां वो जीविका दीदियों से रूबरू होंगे। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री के कार्यक्रम में Bhagalpur और बांका के 1500 जीविका दीदी शामिल होंगी। मुख्यमंत्री के कार्यक्रम में पांच छह जीविका दीदियों को मंच पर आमंत्रित भी किया जाएगा। प्रशासनिक स्तर पर सीएम के कार्यक्रम को लेकर तैयारी जोरों शोरों से चल रही है। इस दौरान सुरक्षा के कड़े इंतजाम रहेंगे। इस बाबत जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन ने बताया है कि मुख्यमंत्री समाज सुधार अभियान के दौरान जीविका दीदी से संवाद करेंगे। जीविका दीदियों द्वारा स्वागत गान भी प्रस्तुत किया जाएगा। हवाई अड्डे पर हेलीपैड बनाने की तैयारी चल रही है। हवाई अड्डे में ही मुख्यमंत्री का कार्यक्रम होगा। नालंदा खुला विश्वविद्यालय में अब तक इक्कीस हजार नामांकन। Bihar में पढ़ने की इच्छा रखने वाले छात्रों के बीच नालंदा खुला विश्वविद्यालय पसंद बनता जा रहा है। यही कारण है कि अब तक इस विश्वविद्यालय में इक्कीस हजार छात्रों का नामांकन हो गया है। नालंदा खुला विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर के सी सिन्हा और कुल सचिव डॉक्टर घनश्याम रॉय ने छह महीना पूरा होने पर शनिवार को विश्वविद्यालय की तरफ से रिपोर्ट कार्ड पेश किया गया है। इस पेश किए गए रिपोर्ट में अधिकारियों ने बताया है कि इस अवधि में विश्वविद्यालय ने नई उपलब्धियां हासिल की है। साथ ही उन्होंने बताया कि सत्र 2021-22 में अब तक यहां पर इक्कीस हजार नामांकन हो चुके हैं। अभी लगभग तीन हजार छात्र छात्राओं का वैलिडेशन होना बाकी है। कुल सचिव डॉक्टर घनश्याम रॉय ने बताया कि कोरोना महामारी के कारण बीते दो वर्षों से शैक्षणिक गतिविधियां ठप रही।
इसके साथ ही उन्होंने बताया कि अब धीरे धीरे व्यवस्था पटरी पर लौट रही है। फंसा पटना मेट्रो रेल प्रोजेक्ट का सपना। पटना मेट्रो के निर्माण से जुड़ा करीब 4000 करोड़ का काम जापान इंटरनेशनल कोऑपरेशन एजेंसी के भरोसे रखा गया था, लेकिन जापान इंटरनेशनल कोऑपरेशन एजेंसी के इंतजार में मेट्रो निर्माण का काम अटका है। उम्मीद है कि जायका से वित्तीय सहयोग मिलते ही एक दर्जन से अधिक महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट के टेंडर की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। इसमें भूमिगत मेट्रो का काम सबसे प्रमुख है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार मेट्रो की प्रगति रिपोर्ट के अनुसार ग्यारह सौ सत्तर करोड़ रुपए से मीठापुर से चिड़ियाघर स्टेशन तक और 940 करोड़ रुपए से चिड़ियाघर से पाटलिपुत्र स्टेशन तक के भूमिगत रूट पर काम जायका के फंड से होने की योजना है। इसके अलावा भूमिगत स्टेशनों पर लिफ्ट एलिवेटर लगाने और कॉरिडोर एक और कॉरिडोर दो के सिग्नल और टेलीकॉम आदि का काम भी जायका के सहयोग से होगा। Bihar में सरकारी Bihar में सहकारी बैंकों का नहीं बचेगा वजूद। आने वाले दिनों में Bihar के एक भी सहकारी बैंकों का वजूद नहीं बचेगा। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार केंद्र सरकार ने सहकारी बैंकों के संचालन के लिए बने रेगुलेशन में जो बदलाव किया है, अगर उस पर अमल हो तो Bihar के एक भी सहकारी बैंक का वजूद नहीं बचेगा। इसी के साथ पैक्सों के लिए धान खरीद करना भी कठिन हो जाएगा। सहकारी बैंकों की कठिनाई का अध्ययन होगा। निदेशकों की बहाली के लिए पहले के नियम में हुए बदलाव के कारण समस्या उत्पन्न हुई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि हाल ही में आए केंद्रीय सहकारिता सचिव को विभाग के अधिकारियों ने इन समस्याओं से अवगत कराया था। इसके बाद केंद्रीय सचिव ने समस्याओं का अध्ययन करने को लेकर नई कमेटी बनाने की घोषणा की थी। CM Nitish ने NDA में बताया ऑल is well. केंद्रीय मंत्री आरसीपी सिंह और JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के बीच चल रहे विवाद की चर्चाएं आपने भी सुनी होंगी। इस मुद्दे ने विपक्ष को भी बोलने का मौका तो दिया ही था, जिसके बाद ही अब CM Nitish ने इस मामले पर अपनी चुप्पी तोड़ी है, जिसके तहत उन्होंने साफ कहा है कि JDU में ऐसी कोई बात नहीं है। लोग बहुत भ्रम फैलाने का काम कर रहे हैं, जो सोच रहे हैं कि आरसीपी सिंह और ललन सिंह के बीच कोई ऐसी बात है, पर ऐसा कुछ नहीं है। हम लोगों की पार्टी में यानी कि आरसीपी सिंह और ललन सिंह के बीच मतभेद को लेकर चल रही चर्चाओं को उन्होंने सिरे से खारिज कर दिया है। पत्रकारों ने सवाल किया था कि आरसीपी सिंह और ललन सिंह के बीच विवाद चल रहा है, जिस पर ही CM Nitish ने साफ कहा कि ये एकदम गलतफहमी है लोगों में, पार्टी में सब एक साथ हैं, कोई अलग नहीं है, सब अपनी अपनी भाषा बोलते हैं। लालू यादव के खिलाफ ED ने शुरू की जांच। लालू प्रसाद यादव की मुश्किलें इन दिनों बढ़ती जा रही है। हाल ही में डोरांडा कोषागार मामले में दोषी पाए जाने के बाद लालू यादव के खिलाफ अब एक और जांच को खोल दिया गया है, जिसके तहत ही ED ने अपने सिरे से जांच की शुरुआत कर दी है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार ED ने यह कार्रवाई चारा घोटाले से जुड़े दो केस आरसी अड़तीस ए छियानवे और पैंतालीस छियानवे में की है। सीबीआई कोर्ट ने दोनों मामलों में क्रमशः 19 मार्च 2018 और 9 अप्रैल 2018 को लालू प्रसाद समेत अन्य को सजा सुनाई थी। साथ ही मनी लॉन्ड्रिंग के पहलुओं पर जांच का आदेश दिया था। यानी कि अब कोर्ट ने तब के आदेश पर ED ने मनी लॉन्ड्रिंग और आय से अधिक संपत्ति का मामला दर्ज कर अलग से जांच शुरू कर दी है।
Bihar विधानसभा अध्यक्ष और CM Nitish ने दी पत्रकार रवीश तिवारी को श्रद्धांजलि। बीते दिनों पत्रकार रवीश तिवारी ने दुनिया को अलविदा कह दिया है, जिसके बाद से ही Bihar विधानसभा के अध्यक्ष और CM Nitish ने भी उन्हें श्रद्धांजलि दी, जिसके तहत विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने कहा कि रवीश तिवारी के निधन से मैं मर्माहत हूँ। तिवारी ने अल्प आयु में ही पत्रकारिता जगत में अपनी अल, अलग पहचान बनाई थी। इसके साथ ही अपनी लेखन कौशल के बल पर एक ऊंचा मुकाम भी हासिल किया था। वो खबरों के तीक्ष्ण संपरीक्षक थे। उनके निधन से पत्रकारिता जगत को अपूरणीय क्षति हुई है। ईश्वर दिवंगत आत्मा को चीर शांति और शोकाकुल परिजनों को दारुण दुख सहने की शक्ति प्रदान करे। वहीं Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी वरिष्ठ पत्रकार और द इंडियन एक्सप्रेस के national bureau chief Ravish Tiwari के असामयिक निधन पर गहरी शोक संवेदना व्यक्त की है। मुख्यमंत्री ने अपने शोक संदेश में कहा कि रवीश तिवारी ने Bihar के साथ साथ देश में पत्रकारिता के क्षेत्र में अपनी अलग पहचान बनाई। उनका जाना अपूरणीय क्षति है। बप्पी लहरी के परिवार ने रखी prayer meet. Disco king Bappi Lahiri 16 फरवरी को दुनिया को अलविदा कह गए। लता मंगेशकर के निधन के 10 दिनों बाद इस दुखद खबर ने एक बार फिर से बॉलीवुड को गहरा शोक दिया। उनहत्तर साल के बप्पी लहरी लंबे समय से बीमार थे। उनका निधन ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के कारण हुआ है। अपने गाने से बॉलीवुड में नया दौर लाने वाले बप्पी दा के गमगीन परिवार अब उनके लिए एक प्रार्थना सभा का आयोजन करवाने जा रहे हैं, जिसकी जानकारी लहरी परिवार ने एक ऑफिशियल नोट जारी करके दी है, जिसमें लिखा गया है कि बप्पी लहरी के लिए प्रार्थना सभा का आयोजन किया जा रहा है। प्रार्थना सभा बुधवार तेईस फरवरी 2022 को होगी। समय पाँच बजे से सात बजे तक। जगह इस्कॉन जुहू, हरे कृष्णा लैंड, श्री मुक्तेश्वर देवालय रोड, मार्ग Sainath Nagar, M H A D A colony, Juhu, Mumbai. कृपया हमारे दुखों को साझा करने के लिए हमारे साथ जुड़े और दिवंगत पवित्र आत्मा के लिए प्रार्थना करें। दुख में लहरी परिवार। Virat और Pant को T20 में आराम तो वहीं Test team से कई बड़े नाम की छुट्टी। भारत बनाम वेस्टइंडीज के बीच खेले जा रहे मुकाबले में तीन मैचों की T20 series में दो जीत के साथ भारतीय टीम ने सीरीज अपने नाम कर ली है, जिसके बाद ही बीसीसीआई की तरफ से भारतीय टीम के पूर्व कप्तान विराट कोहली और ऋषभ पंत को आराम दिया गया है। वहीं Test team भी में भी कई लोगों को छुट्टी दे दी गई है। ऑलराउंडर शार्दुल ठाकुर को टेस्ट और T20 दोनों में आराम दिया गया। बीसीसीआई की सीनियर सिलेक्शन कमेटी के चेयरमैन चेतन शर्मा ने टीम की घोषणा करते हुए ये जानकारी दी। वहीं तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह और ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा की दोनों में फॉर्मेट में ही वापसी हुई है। बुमराह को आराम दिया गया था, वहीं जडेजा चोटिल थे। Test team की बात करें तो रोहित शर्मा को कप्तान चुना गया है। भारत में कोरोना के मामलों में जारी है राहत, Bihar में भी घट रहा है संक्रमण दर। भारत में कोविड 19 के दैनिक मामले इक्यावन दिनों बाद बीस हजार से कम हुए, जिससे देश में कोरोना से संक्रमितों के कुल मामलों की संख्या चार करोड़ अट्ठाईस लाख बाईस हजार चार सौ तिहत्तर पर पहुंच गई है, जबकि संक्रमण से बीमार होकर इलाज करा रहे मरीजों की संख्या कम होकर दो लाख चौबीस हजार एक सौ सत्तासी पर पहुंच गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के रविवार सुबह आठ बजे तक ताजा आंकड़ों के अनुसार एक दिन में कोरोना वायरस संक्रमण के कुल उन्नीस हजार नौ सौ अड़सठ नए मामले सामने आए हैं, जबकि छह सौ तिहत्तर मरीजों की जान गई है। इसके अलावा जान गंवाने वालों की संख्या पाँच लाख ग्यारह हजार नौ सौ तीन पर पहुंच गई है। मंत्रालय के अनुसार भारत में पिछले साल तीस दिसंबर को कोरोना वायरस संक्रमण के सोलह हजार सात सौ चौसठ मामले सामने आए थे। वहीं Bihar की बात करें तो Bihar में भी मामलों में गिरावट जारी है। कुल मिलाकर इकहत्तर मामलों की पुष्टि बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या सात सौ दो पर पहुंच गई है, जहां सबसे ज्यादा मामले राजधानी पटना और सहरसा में देखने को मिले, जिसके तहत ही दोनों ही जिलों में चौदह चौदह मामलों की पुष्टि हुई है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है राजीव कुमार, जितेंद्र ठाकुर, राजी अहमद, गुरु गोविंद कुमार, अनुज कुमार, शाहजहां खातून, दिवाकर सिंह, वैद्यनाथ ठाकुर, ललन केसरी, शंकर मुखिया, फहीम अहमद, पूजा प्रेम कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहें। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार क्या रोहित शर्मा विराट कोहली से बेहतर कप्तान साबित हो पाएंगे या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।